हम सब इसमें एक साथ हैं कोरोना वाइरस को समझने के लिए सामुदा एक स्वास्त्य मार्क दर्शिका कोरोना वाइरिस क्या है? 2019 नौवल कोरोना वाइरिस सांस की बिमारी देने वाला एक नया वाइरिस है जिसकी पहचान पहले नहीं की गई थी यह वाइरिसों की एक बड़े परिवार का हिस्सा है जिन सभी को कोरोना वाइरिस कहा जाता है कोरोना वाइरिस कैसे फैलता है? सांस की नाली से निकली बूंदों के जरिये किसी संक्रमित व्यक्ति के खासने या चीकने पर हवा में छोड़ी गई बूंदों के जरिये या फैल सकता है किसी संक्रमित व्यक्ति के साथ शारीरिक संपर्ग के जरिये भी या फैल सकता है किसी संक्रमित व्यक्ति द्वारा चुई वस्तूओं या सतों को चुने के पश्चाथ अपने चेहरे को चुएं तो या वाइरिस आपके मू, नाक और आखों से प्रवेश कर सकता है आप खुद की रक्षा कैसे कर सकते हैं? नस्दी की संपर्ग से बचें बिमार लोगों के साथ नस्दी की संपर्ग से बचें उनसे 2 मीटर या 6 फीट की दूरी बनाए रखें अपने हातों को अकसर साबुन और पानी से कम से कम 20 सेकंड तक थोएं हातों को कैसे धोना चाहिए? सबसे पहले गीले हातों पर सैनिटाइजर या साबुन लगाएं फिर हातों को हतेली से रगड़ें एक हात की हतेली से दूसरे हात को रगड़ें और इसी तरह दूसरे हात में दोहराएं उंग्लियां फसा कर हाथ की हतेलियां रगड़ें फसी हुई उंग्लियों के पीछे की तरफ से दूसरे हाथ की हतेली से रगड़ें अंगूठे को दूसरे हाथ में पकड़ें और अंगूठे के चारो ओर गुमाते हुए रगड़ें दूसरे अंगुठे से दोहराएं उंगली के नाखुनों को अंगुठे समेथ दूसरी हतेली पे रगड़ें और दूसरे हाथ के लिए भी यदि साबुन का उप्योग कर रहे हो तो पानी से हाथ दोएं और नल को साफ तॉलिये से बंद कर दें यदि हैंड सानिटाइजर का उप्योग खिया हो तो जब हाथ सूप जाते हैं तब विस सुरक्षित होते हैं आप खुद की रक्षा कैसे कर सकते हैं अपना चेहरा न चुएं अपनी आखों नाख और मू को बिना दुले हाथों से न चुएं बार-बार चुई गई चीजों और सतों को की ताणू रहित करते रहें लक्षणों पर नजर रखें कोरोना वाइरिस बिमारी 2019 के रोगियों को हलके लक्षण जैसे बुखार, खासी और सांस लेने में तकलीव सहित गंभीर शसन संबंधी बिमारी का आनुभव हुआ है यह लक्षण संक्रमंट से 2-14 दिनों के बाद दिखाई दे सकते हैं यदि आपको नीचे दिये गए लक्षणों में से एक या अधिक लक्षण हो तो तुरंत चिकित सा प्राप्त करें सांस लेने में कठिनाई, चाती में लगातार दर्द या दबाव, नई भरांतियों का पैदा होना जो पहले नहीं थी या नीन से उठने में तकलीफ, होटों या चेहरे का नीला पढ़ना और तेज बुखार शारीरिक दूरी कैसे काम करती है? इससे संक्रमन की कड़ी तूट जाती है आपके और दूसरों के बीच जितनी ज्यादा शारीरिक दूरी रहेगी, वाइरिस का फैलना उतना ही मुश्किल हो जाएगा, या प्रसार की गती और सीमा को कम करती है क्या रोब्थाम प्रभावी है? जी हाँ, पिछली महामारियों के अनुभवों से जो हमने सीखा है, उसके मुताबिक शारीरिक दूरी का जल्दी और तेजी से लागू किया जाना संक्रमन के फैलने और मित्युदर को काफी हद तक कम कर सकता है इसका लक्ष्य वक्र को समतल करना और मामलो की मात्रा को लगातार कम करना है अईसोलेशन या अलगाव, कॉरेंटाइन या संग्रोध और शारीरिक दूरी अलगाव, संक्रमन से बीमार लोगों को, जो लोग बीमार नहीं हैं, उनसे अलग रखा जाना संग्रोद, संक्रमन के संपर्थ में आने वाले लोगों को अलग रखा जाना और उनके आने जाने पर पाबंदी लगाना ताके वे बीमार होते हैं या नहीं इस पर नज़र रखी जा सके जो लोग बीमार नहीं हैं एहतियात के तोर पर उन लोगों में आपस में संपर्थ को कम किया जाना अगर हमें लगता है कि हम बीमार नहीं हो सकते तो हमें इसकी परवा क्यों करनी चाहिए आपको व्यक्तिगत तोर पर कम खत्रा हो सकता है लेकिन इस तरह की कदम उठाने से पूरे समाज को फाइदा होगा एक व्यक्ति जो बहुत बिमार नहीं होता वो फिर भी दूसरों को संक्रमित्व कर सकता है जिसमें उसके माता-पिता, पडोसी, बस में साथ सफर करने वाले लोग आदी शामिल हैं इसी लिए इस महामारी को रोकना हम सभी पर निर्भर करता है परोकार नहीं बल्कि एक जुटता इस महामारी को हराने के लिए हमें सभी की जरूरत है हमारे कई लोग बिना भोजन, पानी, घर और यहां तक की आश्रे के बिना है यही कारण है कि इस अलगाव में भी हमारा जुड़े रहना आवश्चक है कोरोना वाइरिस महामारी के दौरान पडोसियों की रक्षा के लिए समाजिक संस्थाएं और जागरुक नागित एक साथ आ रहे है आगे की एडवाकिसी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें क्योंकि हमें इसे एक जुटता और स्वास्त के शन के रूप में देखने की जरूरत है